दोस्तों आज एक और क्वेश्चन ले रहे हैं कि bathroom किसी भी जोन में बना सकते हैं क्या। ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट सवाल कई बार निकल कर आता है, क्योंकि कई लोग टॉयलेट और bathroom दोनों अलग-अलग बनाते हैं। हालांकि आजकल जो ट्रेंड है उसमें टॉयलेट और bathroom कंबाइंड होता है, है ना, लेकिन कुछ लोग अभी भी दोनों को अलग-अलग बनाते हैं। तो ये ए के जी का क्वेश्चन है जो उन्होंने पूछा कि क्या ये किसी भी जोन में बन सकता है bathroom. तो इसका बड़ा सिंपल आंसर है कि bathroom आप चाहें तो किसी भी जोन में बना सकते हैं, उसके अंदर कोई समस्या नहीं है अगर उसका पर्पस सिर्फ नहाने से रिलेटेड है। क्योंकि कई बार इंडिविजुअल bathroom जो होते हैं पुराने वक्तों में भी जो लोग बनाते थे तो वहाँ कपड़े धोने का पर्पस रहता था। तो अगर कपड़े धोने का पर्पस नहीं है, टॉयलेट का पर्पस नहीं है, सिर्फ नहाने का पर्पस है, तो ऐसा bathroom किसी भी जोन में बनाया जा सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे उसको नॉर्थ में बनाइए, चाहे ईस्ट में बनाइए, चाहे वेस्ट में बनाइए, चाहे साउथ में बनाइए, इससे कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि कई बार अभी पीछे ही किसी से मेरी बात हो रही थी तो उन्होंने बोला कि मैंने कोई वीडियो देखा, उसमें बोला कि वो तो आ, पानी के पाइप आ जाते हैं आ, साउथ में बनाने से या साउथ ईस्ट में बनाने से, तो पानी के पाइप आने से वहाँ वाटर एलिमेंट आ जाता है। देखिए दोस्तों, पानी के पाइप बनाने से कोई वाटर एलिमेंट नहीं आ जाता। और अगर इस तरीके की सोच के साथ vastu किया जाएगा तो मुझे नहीं लगता कि कहीं पर भी आप bathroom बना पाओगे, टॉयलेट बना पाओगे। क्यों? क्योंकि जो जगह पानी के लिए अच्छी है, नॉर्थ है, नॉर्थ ईस्ट है, वहां पानी के पाइप आ सकते हैं लेकिन टॉयलेट नहीं आ सकता। और जहां टॉयलेट आ सकता है वहां पर वाटर एलिमेंट नहीं आ सकता। अगर मैं पानी के पाइप को ही वाटर एलिमेंट मान लूंगा तो फिर तो वहां टॉयलेट बन ही नहीं सकता। या फिर मुझे लगता है कि आप ऐसा टॉयलेट बनाना चाहते हो जिसके अंदर पानी की व्यवस्था ही ना हो, <laughs> तो उसका बनाकर करेंगे क्या? तो पहली चीज, पानी के पाइप किसी वाटर एलिमेंट को रिप्रेजेंट नहीं करते, तो उसको क्लियर रखिए माइंड के अंदर कि पानी के पाइप या नल ये वाटर एलिमेंट को रिप्रेजेंट नहीं करते। तो आप अगर bathroom बना रहे हैं, आप निश्चिंत होकर किसी भी जोन के अंदर बना सकते हैं। हाँ, जैसा कि इन्होंने पूछा कि भाई टॉयलेट जैसी सेम डायरेक्शन ही bathroom के लिए, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, bathroom कहीं पे बन सकता है। हाँ, टॉयलेट के लिए जो आपने डायरेक्शन लिखी है नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट नहीं, वो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट है, south south west, east south east, ये अच्छी मानी गई है, ठीक मानी गई है, यहाँ पर आप टॉयलेट बना सकते हैं। दूसरा, ननीता जादव जी का एक क्वेश्चन है कि जो मेटल स्ट्रिप है, क्या वो स्टिक करनी है किसी एडहेसिव के साथ या फिर टाइल निकालकर अंदर फिक्स करनी है सीमेंट के साथ? तो पहली चीज ये है कि मेरा एक वीडियो है मेटल स्ट्रिप कैसे यूज करनी है उसके ऊपर, तो आप वो पूरा वीडियो देख सकते हैं। लेकिन फिर भी क्वेश्चन है तो मैं शॉर्ट में एक आंसर देना चाहूंगा आपको कि देखिए, अगर आप मेटल स्टिक जो स्ट्रिप होती है ना उसको एडेसिव के साथ टॉयलेट पे स्टिक करने की कोशिश करेंगे ना तो वो नहीं टिकेगी।
ठीक है, पहली बात तो उसके उखड़ने के चांसेस रहेंगे, एक परसेंट मान लीजिए टिक जाती है, तो भी आपका पैर उस पर लगकर उसको चोट लग सकती है, पैर कट सकता है, किसी बच्चे को साथ कोई दिक्कत हो सकती है। तो ऐसा काम करना ही क्यों है? अगर आपको नॉर्मली अपने घर के अंदर ड्रिल नहीं करवाना है फ्लोर bathroom का, तो आप टेप यूज कर लीजिए, पेंट कर लीजिए, उसको आप इस्तेमाल कीजिए और उससे ट्रीटमेंट कर लीजिए। लेकिन अगर स्ट्रिप यूज कर रहे हैं तो प्लीज उसको ड्रिल कर कर इंसर्ट कीजिए, ठीक है ना, ड्रिल कर कर कट कीजिए और उसके बाद उस स्ट्रिप को वर्टिकली इंसर्ट कर लीजिए, जिससे कि ना तो आपके जो bathroom के अंदर टाइल्स की लुक और फिनिश है उसके ऊपर बहुत ज्यादा कोई असर पड़ता है और बहुत डिसेंटली वो फ्लोर के अंदर लग जाती है और आपको कोई दिक्कत भी नहीं आती। तो ये आप कर सकते हैं। और अगर आपको ज्यादा जानना है तो एक मेरा वीडियो है रिगार्डिंग मेटल स्ट्रिप, तो वो मेटल स्ट्रिप के रिगार्डिंग वीडियो वो आप देख सकते हैं। तो ये आपके क्वेश्चन का आंसर है। और अगले जो हम वीडियो बनाएंगे उसमें आपके कुछ और क्वेश्चन भी ले लेंगे। और दूसरी चीज दोस्तों, अगर आप सीखना चाहते हैं vastu तो हमारा नया Course शुरू होने वाला है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां लिंक है, वहां पर जाकर एनरोल कीजिए और अच्छे से vastu सीखिए, और ताकि आपके ये जो भी कोई छोटे-छोटे डाउट्स होते हैं ये अपने आप ही क्लियर हो जाएं, आपको इन सब की जरूरत ही ना पड़े। तो धन्यवाद दोस्तों, thank you, thank you very much.